होते। तो ये तो हमने करके दिखाया और आज हम पूरे bihar के मछली मारने वाले निषाद का बेटा, उनको भरोसा हो गया कि हम विधायक बना सकते हैं। तो आज चार बनाए, कल चालीस बनाएंगे, एक समय आएगा अपने दम पे, अकेले दम पे सरकार बनाएंगे।
तो ईडी का शिकंजा को लेकर भी कुछ कहेंगे आप?
नहीं देखिए, सरकारी एजेंसी जो है वो अपना जो काम उनको करना चाहिए वो अपना काम कर रही है, उस पर ज़्यादा विशेष बोलना नहीं। लेकिन आज की तारीख में देखिए कि इस सरकारी संस्थान को किस तरीके से पॉलिटिकल पार्टी अपने फ़ायदे के लिए इस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है और लोगों को डराया धमकाया जा रहा है, लोगों को अपनी बात मनाया जा रहा है, बना हुआ सरकार को गिराया जा रहा है, किसी का विधायक को खरीदा जा रहा है। तो ये आज वो आज घमंड में चूर है, ये ऐसा कर रहे हैं और जो गलत करेंगे उन्हें डरना है, हमें हमने कोई गलत नहीं किया, हमें क्यों डरना है।
नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar की सभी राजनीतिक पार्टियां जो हैं अब चुनावी मोड में आती हुई दिख रही हैं। बीजेपी 200 सीटों पर तैयारी कर रही है, जेडीयू 243 सीटों पर तैयारी कर रही है। इस बीच मुकेश सहनी भी जो हैं वो पूरे दमखम के साथ तैयारी कर रहे हैं और इस बार उन्होंने टारगेट सेट किया है, सोशल मीडिया के जरिए वो घर घर तक पहुंचेंगे और साथ ही महिलाओं को भी किस तरीके से कनेक्ट करने की बड़ी योजना मुकेश सहनी ने बनाई है। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए मुकेश सहनी है। किस तरीके से आप तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आपकी बैठक हुई कल आ, आ, सोशल मीडिया सेल से जुड़े हुए लोगों, तो क्या कुछ मंत्र आपने दिया और क्या कुछ फीडबैक आपको मिला?
देखिए, अभी हमारा कल IT cell प्रकोष्ठ का कल बैठक था, पूरे प्रदेश से युवा साथी आए हुए थे और मजबूती से हम लोग पार्टी को, संगठन को मजबूत कर रहे हैं, उसी सिलसिले में बैठक था। देखिए, पहले आ, मीडिया के कुछ हद तक हम लोगों को मदद कर रहे थे, लेकिन आज की तारीख में देश में कुछ धारा जो है वो फ्रंट लाइन की जो मीडिया है वो कहीं ना कहीं बाजारीकरण हो चुका है। बड़े बड़े उद्योगपति के अगल बगल में घूम रहे हैं, बड़े बड़े पॉलिटिकल पार्टी के पीछे घूम रहे हैं। आज हमारे जैसे गरीब लोगों के पीछे दलित समाज के आवाज़ को कहीं ना कहीं बुलंद नहीं कर रहे। आज हमारी जो भरोसा है और खास करके हम लोग जो काम करें आप ही लोग के भरोसे पे हैं कि खास करके पोर्टल हो या यूट्यूब हो, यही पे हम लोगों को थोड़ा मदद कर दे रहे हैं। तो इसको हम लोगों ने अभी निर्णय लिया कि पूरे प्रदेश में पंद्रह हज़ार पदाधिकारी IT cell में बनाना है। राष्ट्रीय कमेटी से लेके बूथ कमेटी तक हम लोग बनाएंगे पूरे प्रदेश में और इसके लिए पंद्रह हज़ार का लक्ष्य हमने रखा है, जो जनवरी तक हमें पूरे bihar में जो पार्टी के लिए आ, सोशल मीडिया पे काम करेंगे, चाहे वो यूट्यूब हो या Facebook हो या इंस्टाग्राम हो या Twitter हो, तमाम प्लेटफॉर्म पे काम करने के लिए हम लोगों ने लक्ष्य रखा। उसी के लिए पूरे प्रदेश में लोग काम करेंगे। तो इसकी तैयारी हम लोग कर रहे हैं। पूरे दो सौ तैंतालीस सीट पर चुनाव लड़ना है। लोकसभा 2024 में जो आना है उसके लिए 40 लोकसभा सीट की तैयारी कर रहे हैं। अब मजबूती से इससे पहले जिस तरीके से हमने काम किया उसी तरीके से कर रहे हैं। अभी उससे ज़्यादा ऊर्जा के साथ और जोश के साथ, जुनून के साथ अभी हमारे पार्टी के पदाधिकारी लोग लग गए हैं। पहले तो हमारे लोगों को भी नहीं लगता था कि हम मछली मारने वाले लोग हम कहाँ bihar की राजनीति कर सकते हैं, लेकिन 2020 के चुनाव में आपने देखा कि एक पूरे bihar को और देश को संदेश दे दिया गया कि वीआईपी पार्टी जो है वो मछली मारते मारते, निषाद मल्लाह का बेटा मछली मारते मारते bihar के राजनीति में और फ्रंट लाइन में खड़ा हो गए। हमारे सहयोग से bihar में सरकार बना, अगर हमारे सहयोग नहीं होता तो आज प्रेजेंट में bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज bihar के मुख्यमंत्री नहीं होते। तो ये तो हमने करके दिखाया और आज हम पूरे bihar के मछली मारने वाले निषाद का बेटा, उनको भरोसा हो गया कि हम विधायक बना सकते हैं। तो आज चार बनाए, कल चालीस बनाएंगे, एक समय आएगा अपने दम पे, अकेले दम पर सरकार बनाएंगे। तो इस रणनीति के साथ पूरे प्रदेश में हम लोग मैन विंग हो या युवा प्रकोष्ठ का विंग हो या आईटी सेल का प्रकोष्ठ हो, तमाम महिला प्रकोष्ठ हो, सभी प्रकोष्ठ पे मजबूती से हम लोग काम कर रहे हैं। और हम तो 243 सीट पे तैयारी कर रहे हैं, आगे देखा जाएगा। अभी फिलहाल तो हम 243 सीट पे मजबूती से तैयारी कर रहे हैं।
महिलाओं को किस तरीके से कनेक्ट कीजिएगा अपनी पार्टी से, क्योंकि कहा जाता है कि महिलाएं का काफ़ी इम्पैक्ट होता है परिवार में, महिला चाहें तो परिवार के अन्य सदस्यों का भी वोट बैंक जो है वो कन्वर्ट करवा सकती हैं।
तो इस पर भी काम किया जा रहा है। जितने भी हमारे पदाधिकारी हैं, सारे लोगों को एक ही मंत्र दिया जा रहा है कि आप अपने पार्टी के लिए जितना आप काम कर रहे हैं, दिन भर जहाँ जहाँ घूम के कर रहे कर ही रहे, लेकिन हमारे घर में माता बहन बेटी घर पे हैं और वो आ, उनका जो समय है काम करने का, उसके समय पर, उसके बाद उसके पास खाली समय जैसे मिलते तो उस समय में वो सोशल मीडिया के ज़रिए, Facebook के ज़रिए या इंस्टाग्राम के ज़रिए जो भी साइट है उसके ज़रिए आप पार्टी के लिए प्रचार करें ताकि घर घर तक पहुँचे, क्योंकि हमारा जो आवाज़ है वो हम ही लोगों को पहुंचाना है। आज बड़े लोग हमारा आवाज़ को पहुंचाने के लिए नहीं आएंगे। बड़े लोग जो भी बड़े बड़े चैनल हैं वो सब कहीं ना कहीं एक गरीब मछुआरा का बेटा को लिए आज कहीं ना कहीं आने वाले नहीं हैं। आपने देखा कि किस तरीके से भाजपा ने कल अगर patna में आया उनके नेता, तो आज patna में करोड़ों करोड़ रुपया पानी के जैसे बहाया गया, होर्डिंग बैनर पोस्टर लगाया गया, मीडिया वीडिया सब चीज़ अरेंजमेंट किया। ये कहाँ से आता है ये पैसा? कहीं ना कहीं जनता का ही पैसा है। तो हमारे पास वो पैसा नहीं है और हमने सही तरीके से काम कर रहे हैं तो हमारे लोग लिए जनता ही हमारे लिए काम करेंगे। तो यही उम्मीद से हमने आईटी सेल को मजबूत करने का निर्णय लिया है।
चलिए, मुकेश सहनी ने आईटी सेल को मजबूत करने का निर्णय लिया है। इस बीच एक और सवाल है कि संजय राउत पर ईडी का शिकंजा जो है वो जारी है और भोला यादव भी जेल में बंद है, तो कहीं ना कहीं आपको भी लगता है कि क्योंकि आपने कहा कि बीजेपी अगर दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है तो मैं दशरथ मांझी बन जाऊंगा, तो ईडी का शिकंजा को लेकर भी कुछ कहेंगे आप?
नहीं, देखिए, सरकारी एजेंसी जो है वो अपना जो काम उनको करना चाहिए वो अपना काम कर रही है, उस पर ज़्यादा विशेष बोलना नहीं। लेकिन आज की तारीख में देखिए कि इस सरकारी संस्थान को किस तरीके से पॉलिटिकल पार्टी अपने फ़ायदे के लिए इस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है और लोगों को डराया धमकाया जा रहा है, लोगों को अपनी बात मनाया जा रहा है, बना हुआ सरकार को गिराया जा रहा है, किसी का विधायक को खरीदा जा रहा है। तो ये आज वो आज घमंड में चूर है, ये ऐसा कर रहे हैं और जो गलत करेंगे उन्हें डरना है, हमें हमने कोई गलत नहीं किया, हमें क्यों डरना है। और रहा कि आज उनके पास क्षमता है, पैसा है, पावर है, तो आज गलत ले रहे निर्णय, तो उनका भी एक समय आएगा। देखिए, हमने कहा ना, अगर बीजेपी अगर पहाड़ है तो भी मैं भी एक दशरथ मांझी हूँ, एक ना एक दिन तोड़ूंगा नहीं जब तक छोड़ूंगा नहीं। तो उसी तरीके से हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं और भले वो आज कितने ऊंचाई पे हो, लेकिन एक ना एक दिन उनको ज़मीन पर लाएंगे।
चलिए, एक आखिरी सवाल है कि मोकामा उपचुनाव में आपने निर्णय लिया है कि आप चुनाव लड़ेंगे। सवाल यह है कि आप किसकी धड़कनें मोकामा में बढ़ाने जा रहे हैं, जेडीयू की या तेजस्वी यादव की?
नहीं, देखिए, हम अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं और हमने पहले ही निर्णय ले लिया है कि bihar में, प्रदेश में जब भी उपचुनाव होगा, जिस कारण से होगा, उस वहाँ पे हम वीआईपी पार्टी मजबूती से हम चुनाव लड़ेंगे और हम हर चुनाव को जीतने के लिए लड़ेंगे। और हमारी जीत में भी जीत है और हमारी हार में भी हमारी जीत होता है। आपने ये हमने बोछा में हमने साबित कर दिया कि अकेले हमारे अपने दम पर हमने तीस हज़ार वोट लाया, अठारह परसेंट वोट लाया, और जो लोग दावा करता था कि हम चुनाव जीते हैं, वो सैंतीस हज़ार से वोट से चुनाव हारे हैं। सैंतीस हज़ार से जो सीट हमने बारह हज़ार से हमने पिछले 2020 में जीता था, वो सैंतीस हज़ार से उनको हारना पड़ता है और पूरे एनडीए ताकत लगा देता है, सत्ताईस परसेंट वोट में सिमट जाते। तो हमारी ताकत है, हमारे सहयोग से आज एनडीए की सरकार बना है। और आप देखेंगे कि bihar में 2020 में जो सरकार बना, ये हम लोगों को लोगों को भी नहीं लगता था कि एक मछली मारने वाले का बेटा मछली मारते मारते bihar की राजनीति क्या करेंगे, लेकिन हमने करके दिखाया। हमने चार विधायक बनाया और हमारे सहयोग से bihar में सरकार बना। अगर हम उस समय नहीं चाहते तो शायद bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी शपथ नहीं लेते। तो ये उपलब्धि हमने हासिल कर ली। आज हमारे पूरे bihar में, प्रदेश में निषाद जितने भी हमारे पार्टी के शुभचिंतक है, सपोर्टर है, वो मजबूती से आज वीआईपी पार्टी के पास आस्था विश्वास जता के और मजबूती से काम करने के लिए मैदान में उतर चुके हैं। और आने वाले समय में अभी चार बनाए, चालीस बनाएंगे और एक समय आएगा अपने दम पर सरकार बनाएंगे। ये रणनीति के साथ आज हम मजबूती से bihar में काम कर रहे हैं।
चलिए, मुकेश सहनी का सपना कि अपने दम पर bihar में सरकार बनाएंगे और इसी रणनीति के तहत जो भी कार्य है राजनीतिक वो मुकेश सहनी कर रहे हैं। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.